केंद्रिय मंत्री स्रीमतिय स्मिर्टी राणी जी संबोधित करेंगी बगल में हमारी पूर्व राष्ट्विय महमंत्री वरिष्ट नेत्री स्रीमतिय सरोज पांडे जी हैं और हमारे मुख्ध प्रवक्ता मीडिया प्रमुख सांसद अनिल वलूनी जी है मेरा विनम्र निवेदन है स्रीमती स्मृती जी से कि आपको सम्होजित करें Ladies and gentlemen of the Indian media, through you I would like to bring to the notice of all our citizens that the Honorable Home Minister of India, Shri Amit Shahji, today in Lok Sabha, appealed to all members of the opposition to initiate a discussion, a debate on the issue afflicting the state of Manipur Amit Shahji has repeatedly said that in both Houses of Parliament he as Minister in Charge of Home Affairs would like to bring certain facts to light that the discussion is important from a perspective of national security, internal security that this discussion, this debate is also expected by citizens of our country who elect us to Parliament so that issues of national importance can be productively discussed What is shocking is the insistence of the opposition parties to not allow facts to come to the fore I am the host of the community I am the host of the village I am the host of the people I am the host of the heaven मनिपूर में कानून व्यवस्था के संदर्ब में, आंतरिक सुरक्षा के संदर्ब में, देश के माननिय ग्रह मंत्री जी, दोनों सदनों में चर्चा के लिए तयार हैं। हम अचम्बित हैं कि विपक्ष मनिपूर पे चर्चा से भाग रही है। साथी साथ राष्ट्य मुद्दों पर हम संसद में चर्चा करें। भारतिय जन्ता पाटी के कारेकरता आज राष्ट्र को आश्वस्त करना चाहते हैं। कि देश के ग्रहमंत्री दोनों सद्नों में चर्चा के लिए तयार है। प्रश्न ये उठता है के विपक्ष मनिपूर से संबंधित घटनाओं पर चर्चा करने की बजाएं। उस चर्चा से संबंधित मंत्री द्वारा चर्चा से क्यूं भाग रही है। I'll now leave the floor open for questions. आपके तीन प्रश्न हैं विविद विश्यों पर। पहला प्रश्न की Congress Party क्यूं मानने ये प्रधान मंत्री जी पर अभद्र टिप्रणी कर रही है। Congress Party और Congress Party से संबंधित व्यक्ति ये सोच रखते हैं कि जिस डाइनस्टी के छत्रचाया में वो अपना राजनीतिक जीवन जी रहे हैं। उस एक परिवार को विशेश नरेंद्र मोदी जी का अपमान पसंद आएगा। इसलिए मैं अचंभित नहीं हूँ कि Congress के एक ऐसे नेता ने आपत्ति जनक टिप्पणी सिर्फ प्रधान मंत्री जी पर नहीं बलकि उनकी माताजी जिनका स्वर्गवास हो चुका है। उन पर भी इस प्रकार की अमानविय टिप्पणी की है। पहले भी मीडिया के माध्यम से हम Congress और Congress समर्थकों के मुख से नरेंद्र मोदी जी को मौत के घाट उतारने वाले वाक्य सुन चुके हैं। गालियों की श्रिंखला में एक और वाक्य पुना जोड़ा है Congress के एक नेता ने। मुझे कोई उम्मीद नहीं है गांदी खांदान से कि वो प्रधान मंत्री जी और उनकी स्वर्ग्य माँ पर हुई इस अभद्र टिपणी पर कोई भी कारवाई करेंगे। बलकि मुझे पूरा विश्वास है कि अभद्र टिपणी करने वालों को जरूर गांदी खांदान पूरस्कृत करेगा। आपका दूसरा प्रश्ण था लाल डायरी पर। मैं स्तब्द हूँ ये जानते हुए कि एक सम्विधानिक पद पर बैठा मुख्यमंत्री एक जनप्रतनिधी को निर्देश करता है कि सेंट्रिल एजनसी की इन्वेस्टिगेशन में जाकर वो खलल दे और एविडिन्स चुराकर भागे। एक ये केस अब्स्रक्शन अफ जस्टिस का है। दूसरा, डाइरी लाल हो, पीली हो या हरी, अब ये साफ हो चुका है, कि उस डाइरी में लिप्त हैं कंग्रेस के काले कारणा में। आपका देविंद्र जी एक और प्रशन है, लेकिन अगर सारे प्रशन आप पूछेंगे, तो आपके बागी साथियों के पास प्रशन पूछनें का समय बचेगा नहीं। यतिंद्र, टीवी यतिन। मंत्राले में एहमदिया समुदाय से निवेदन प्राप्त हुआ, कि उन्हें एक राज्य के वक्त बोर्ड ने काफिर घुशित कर दिया है। मैं अल्प संख्यक मंत्री के नाते ये स्पष्ट कर देना चाहती हूं। देश का कोई भी कानून वक्त बोर्ड को ये इजाजत नहीं देता। कि वो किसी को अपने धर्म से विहीम करें। इस संबंद में ये भी स्पष्ट करना चाहती हूं। मेरे पास जो जानकारी आई है, उसमें ये ग्यात हुआ है, कि किसी एक नॉन स्टेट अक्टर एक संगठन के फत्वा को सरकारी ओडर में तबदील किया गया है। ये भी संविधान और एक्ट अफ पार्लमेंट के विरुद्ध है। हमने प्रदेश की सरकार से उजारिश की है, कि वो संबंदित वकपोर्ड के संदर्व में कारवाई करके हमें सूचित करें। हाली का जो गडबन्दन हुआ है विपक्ष का वो गडबन्दन इतना अनुखा कि आप कोई चारा खाता है कोई गोबर् तो ये तो 36 गड़ की सरकार को सपश्ट करना होगा कि हमने सुना था पहले शराब में गोटाला करते हैं अब गोबर में भी करने लगे। मैं इतना है कहना जाओंगे ना मैंने फिल्म देखिये है ना मुझे ग्यात है कि सर्लिफिकेशन प्रॉसेस में कौन लिपता है निश्चित रूप से सूचना प्रसानन मंत्राल है इस पर ना सिर्टिपनिंग कर सकता है बलकि कारवाई भी नीरा जी आपने जो अपनी भूमी का रखी प्रश्ण में क्या विपक्ष इस लिए इस चर्चा से भाग रहा है क्योंकि रजिस्थान में च्छतिजगर में महिलाओं पर जिस प्रकार से आक्रमन हुआ यातनाएं हुई प्रताडन हुआ बंगाल में महिलाओं को नगन करके 56 लोगों को मौत के घाट उतारा गया आज ही मुशिदाबाद की एक मैं स्टोरी पढ़ रही थी जहां पर एक महिला को इसलिए किया गया क्योंकि उसने कॉंग्रिस की किसी कैंडिडेट का समर्थन किया मेरा इस विश्य पे एक निवेदन है हाली में मैंने 36 गड़ से संबंदेत एक महिला को नगन करने का विडियो देखा और इंफोमेशन टेक्नॉलजी मंत्राले को सूचित भी किया यह सत्य है कि कॉंग्रेस पार्टी इस चर्चा से इसलिए भाग रही है क्योंकि उन्हें जवाब देही सुनिश्चित करनी होगी कि उनके राज्य में जब महिला की प्रताड़ना होती है तब वो चुपी साधकर क्यों बैठते हैं लेकिन आज मैं एक अपील करना चाहूंगे Stop using crime against women as instruments to settle political scores मैंने IT ministry से भी निवेधन किया कि 36 गड़ की इस महिला की विडियो के संदर में सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म से त्वरेत रूप से चर्चा हो क्योंकि जब महिला का इस प्रकार का विडियो बार बार वाइरल किया जाता है तो उस महिला को आप re-victimize करते है तो सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म से चतिसगर का ये विडियो आया है मैंने अपील किये है आईटी मिनिस्ट्री से कि उसको तुरंथ हटवाया जाए ताकि महिला का re-victimization ना हो क्यों कॉंग्रेस के कारेकरता का समर्थन करने के लिए बंगाल के एक महिला को नगनी किया जाता और कॉंग्रेस चुप बैठती है ये तो स्पष्ट है नीरच जी उनके लिए सक्ता इंसाफ से जादा प्रिया है शायद इस से भी कॉंग्रेस पार्टी भाग रही हो कि मनिपुर में जब इस प्रकार की आंतरिक सुरक्षा की चुनवतिया थी तब उनके पूर्व अध्यक्ष महा जाकर आख को और क्यूं भढ़का रहे थे मैं तो पुना अपील करूंगी कि इस सेंसिटिव मुद्दे पर आज ग्रहमंत्री जी ने स्पष्ट कहा कि आईए सदन में चर्चा कीजिए वो सदन में चर्चा के लिए तैयार है मैं तने कहूंगी कि हाइए कोड़र को चुनौती देना यह अपने आप में ममता सरकार का संकेत था कि वो नहीं चाहते कि राम नव्मी में जो घटना घटी इंसक उस पर जनता को न्याई मिले और विशेश का हिंदू समाज को न्याई मिले इसलिए उनका सुप्रीम कोड में हाइए कोड़र को चुनौती देना यह स्पष्ट संकेत है कि ममता जी नहीं चाहती कि ट्रांस्परेंट जाज हो मैं आभारी हूं कि सुप्रीम कोड ने राम नव्मी से संबंदित हिंसक घटनाओं की जाज एनाई के पास रहे इस बात को प्रखरता से कहा प्रखरत में प्रखरता से संबंदित है जोड है लोग विफ गन्गी विविवाइ दिव विव्विव करें अर सपन्यटों प्रफ एंधीह लोगा एंग इंद करने सत्य प्रफ़्ति प्रफेर मोध्य विव्वेश्ठीक अबिल्चिव दून करोटिख और सीजेव देट अविवेश्ट एव मुझ शूमझ मुझ चल्ची खुंब का एक रहसकत सकता क कुल झाक सक्टीन है है तक एंरू खिग हल्ट का खेक बस्काइब सि chairman and even what the market summary says of three hundred and eighty eight percent in the past five years I would also like to highlight that we now as a country have become the fourth largest exporters in electronics, that the Prime Minister's PLI scheme for smartphones has in fact contributed 52% to electronics exports is yet another manifestation of the success of Make in India. that the Congress Party and particularly the dynasty was never in support of Make in India, these results and especially the stupendous performance shown by HAL is a remarkable response to the dynasty. I am saying again, नहीं किये है, छपन लोगों को मौत के घाट उतारा गया है, विपक्ष उस पर चर्चा नहीं चाहती, मुर्शिदाबाद में एक महिला को नगनमात्र इस दिये किया गया क्योंकि वो कॉंग्रेस के कैंडिडिट का समर्थन कर रही थी पंचायत के चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी इस पर भी चर्चा नहीं चाहती बिहार में एक महिला के साथ दुश्कर्म किया जाता है कॉंग्रेस पार्टी इस पर भी चर्चा नहीं करना चाहती कॉंगूरेस पार्टी अपने आपको सिलेक्टिव आउट रेट्ज तक सीमित करना चाहती है यह राजनीती उनकी पूरा राष्य समझता है लेकिन विशे मनिपूर का जहां तक है, ये आंतरिक सुरक्षा से संबंदित है, राश्ट्रिय सुरक्षा से संबंदित है, जब देश के ग्रहमंत्री जो इस मंत्राले के अंतरगत उस विशे पर सम्विधानिक जिम्मेदारी रखते हैं। जब तरिक सकते हैं। झाल झाल